Dear students, मैं दिविंदर सिंग चैल, साइंस मास्टर, सरकारी हाई स्कूल, शेरगड, डिस्टिक्ट फाजिल का, आप सब दा स्वाकत करदा हाँ, प्यारे विद्यार्थियो, आज यसी जमात अठ्वी, दा चैप्टर, सिंथेटिक फाइबर्स, इसनो समझागे, सिंथेटिक फाइ दे की गौण ते और गौण हाँ, आओ, की ये ना दे बेनिफिट्स हान, ते की ये ना दियां कमिया हाँ, आओ, सिखते हाँ, बनावटी रिषे या सिंथेटिक फाइबर्स, या आर्टिफिशल फाइबर्स दे बारे, जैर्थियो, सब तो पहला प्रशन जड़ा साधे बा बनाओटी रेशे केनने हां तब बनाओटी रेशे की हां विद्यार्थियों जदों शब्द आ जान्दा है बनाओटी इस तो क्लीर है कि ये नेचुरल या प्रकृतिक नहीं होंगे इन्नानू मनुख द्वारा बनाया जावेगा एसे करके इन्नानूसी मैनमेड फाइबर्स क प्रियोग शाला देवेच बनाया जान्दा है उन्हें प्रियोग शाला देवेच कि में बन दे हां तब द्यार्थियों एक क्रिया हुंदी है जिसनों सेके न्हां पॉलिमराइजेशन इस पॉलिमराइजेशन क्रिया राही सिंथेटिक फाइबर्स नों बनाया जान्दा है उने polymerization क्रिया की है जाते हो इस क्रिया देवेच small molecules जिननों वसी monomer कहने हाँ small molecules छोटे छोटे अनू जिननों वसी monomer कहने हाँ उननों एक लंबी लड़ी देवेच जोड़या जान्दा है उस लड़ी नों से कहने हाँ polymer ता इस तो पाग की होया monomers छोटे छोटे molecules जिनना नों से एक करके एक लड़ी देवेच पर हो दिनने है उस लड़ी नों से कहने हाँ polymer ते जिस क्रिया राही इननना छोटे छोटे अनूआ नों लड़ी देवेच पर होया जान्दा है उस क्रिया नों कहने हाँ polymerization लड़ी आथे ओ polymer शब्द दो words तो मिलके बढ़े है पहला है poly दूसरा मर poly तो पाव होंदा है many poly means many ते मर means single unit इस दोनों शब्द Greek पाशा तो ले गए है इस ता पाव की है monomer नाम दिया single single units नो ज़दों एक लड़ी देवेच प्रो लिता जान्दा है उस लड़ी नों सी कहने हाँ polymer इस तरह synthetic fibers नो प्रियोक्षा लादेवेच बनाया जान्दा है एसी what is synthetic fiber एक कि में बन दे हैं एसे polymerization करेया नो असी थोड़ा जा एक होड डायग्राम रही समझ दे हाँ द्यार थी हूँ जिमें कि तुसी समने screen दे विच देख रहे होंगे what is polymerization combining monomers to make a long chain और polymer पाव छोटे छोटे molecules जिनना नो असी monomer कहने हाँ उनना नो एक लड़ी दे विच प्रवया जानदा है जिमें कि तुसी screen देख रहे हूँ उस लड़ी नो उसी कहने हाँ polymer ते जिस क्रिया रही इनना monomers नो polymer दे विच change कीता जानदा है उस क्रिया नो उसी कहने हाँ polymerization now एक वार होड इस नो अपना समय दे हाँ monomer की हाँ small molecules polymer की है a long chain of monomers ते polymerization की है ओ प्रोसेस जिस रही monomers नो एक लंबी chain दे विच बदलिया जानदा है उस क्रिया नो उसी कहने हाँ polymerization इस तरह छोटे छोटे molecules जिनननो उसी monomer कहने हाँ उननो जोड़ के एक लड़ी बना लेती जानदी है जिसननो उसी polymer कहने है एनो उसी एपने एक क्रेलू उदारंदे तोड़ते विदेख सकते हैं विद्यार्थ्यों जेकर तो उसी एक माला बनावनी है उन माला बनावन नहीं साननों छोटे-छोटे मनके चाहिदे होनगे वो छोटे-छोटे मनके उनननों सी मन लेन्या monomer उननना छोटे-छोटे मनके नों ज़सी जदों सी एक तागिरा ही परोग लेन्या तो एक माला साडिकूर बन जान्दी है यह माला इस नोन आज पॉलिमर इस क्रिया नों सी की कहने है पॉलिमराइजेशन ता इस तरह सिंथेटिक फाइबर्स यह बनावटी रेशया नों प्रयोग शाला देवेच मनुख दवारा बनाया जन्दा है एसे करकेस नों सी कहने है man-made फाइबर्स ओन विध्यार्थियों अगली गयल करदे है टाइप्स ओफ सिंथेटिक फाइबर पाव किन्ने तरह आदे सिंथेटिक फाइबर यह बनावटी रेशय होंदे है साथे सिलेबस दे विच चार मुख सिंथेटिक फाइबर बारे असी जानेना है सब तो पहला है रियोन विध्यार्थियों रियोन नों असी आर्टिफिशल सिल्क आव बनावटी रेशयम भी कहांदे हां दूसरा रेशय है नाइलोन थर्ड सिंथेटिक फाइबर इस पॉली एस्टर तिछ उत्था बनावटी रेशय है अक्रिलिक जिसनों असी बनावटी उन यह आर्टिफिशल वोल भी कहांदे हां आव विद्यार्थियो सब तो पहले सिंथेटिक फाइबर रेवन यह जिसनों असी बनावटी रेशयम भी कहने हां उस तो शुरू करते हैं विद्यार्थियो जिमे कि तुसी स्क्रीन चे देख रहे होंगे रेवन ब्रैकेट चे लिए किया है आर्टिफिशल सिल्क विद्यार्थियो सिल्क जिसनों सी पंजाबी चे रेशयम भी कहने हां वो एक कुदर्थी रेशया है जन्तु आतों प्राप्त होना ला वो रेशयम दा कीड़ा है जिस तों रेशयम सान्तु प्राप्त होना है बट कुदर्थी रेशयम बहुत मेंगा होना है क्योंकि उसनों बनाउनदा उसनों प्राप्त करनदा तरीका काफी कौसली होना जिस करके कुदर्थी रेशयम बहुत मेंगा होना है हर नॉर्मल बंदा उसनों अफोर्ड नहीं कर सागदा उस दे आप्शन दे तोर दे रियोन बनाया गया यह बेलकुल रेशम वर्गा लगदा है उस तरह दी हिस्त दी चमक हुंदी है कमफर्टेबल भी हुंदा है बट रेशम तो कुदर्ती रेशम तो यह बहुत ज़्यादा सस्ता हुंदा है उन्हें इसनों बनाया के में जानदा है विद्यार्थियों रेयोन या आर्टिफिशल सिल्क एक अजेहा बनावटी रेशा है जो बनदा प्लांट्स तो प्राप्त सेल्यूलोज तो ही है देख केमिकल्स रही प्रोसेस कीता जानदा है उस प्रोसेस करन तो बात सनुप्राप्त हनदा है रेयोन सब तो पहला उन्हें मी सदी दे विच रेयोन नू बनाया गया ए मनुक दवारा बनाया गया सब तो पहला बनावटी रेशा है फर्स्ट मैनमेड फाइबर ये लगदा रेशम वर्गा है, बट ये नेचुरल ये कुदर्ती रेशम नहीं है, ये आर्टिफिशल सिल्ख है, जिसनों सी प्रयोग शाला देवेच बनाया, कुदरत ने सनुहे नहीं दित्ता. विद्यार्थियो रेशम देडवांटेज़ अते डिसद्वांटेज़ इस देगोन ते इस दियां कमी है, विद्यार्थियो जिमें कि तुसी स्क्रीन विच देख रहे होंगे, अडवांटेज़ सब तो पहला इस दागोन, सौफ्ट एंड कमफर्टेबल, ये सौफ्ट पाव कमफर्टेबल है, अगर सी रेउन तो बने होई कपड़े होने हां, तो ये काफी कमफर्टेबल है, साढ़े शरीन वे खांदा नहीं, दूसरा ड्यूरेबल, पाव, इसनो जल्दी कीडे नहीं लग दे, ये जल्दी खराब नहीं होंदा, जेकर सी कुदर्ती रेशन दी गाल करिए, तो उसनो कीडे भी जल्दी लग दे हां, खराब भी जल्दी होंदा है, ज्यादा ड्यूरेबल नहीं होंदा, बट रेउन एक आर्टिफिशल ये बनावटी सिल्क है, रेशन है, तो इस दी ड्यूरेबिल्टी नेचरल रेशन तो ज्यादा होंदी है, और गल कर दे ह डिस एड्वांटेज या इस रेशदियां की कमिया हान, सब तो पहली गल, रिंकल्स इजी ली, रिंकल्स इस नोसी अगर आम पाशा दे विच कहिए ता वाट पेना, रियोन दे बने होई कपड़ियां दे विच वाट बहुत जल्दी पेन दे हान, ज्यादा पेन दूसरी सि इस दि कमी श्रिंक होना है, पाव एक कपड़ा सुंगर जन्दा है, श्रिंक हो जन्दा है, तीसरा इस दि कमी heat sensitive, पाव जेका रियोन तो बने होई कपड़े वसी गर्मी दे या heat दे किसे सूस दे नेड़े लेके जावाँगे, ता ये पिगल जावेगा, बहुत ज़्याद हीट सेंसिटिव हुन दे हां यह हमें इस रियोन नाम दे आर्टिफिशल फाइबर दे हां कुछ गोण होते कुछ कमी हां होण विद्यार्थियों गाल कर दे हां दूसरा बनोटी रेशा यह सिंथेटिक फाइबर जिसनों सी कहने हां नाइलोन विद्यार्थियों नायलोन नाम दा रेशा सानु कुद्रत वीच नहीं मिल दा इसनों असी पूरली लैब दे विच बणाने हां तै इसनों बणान दे लई हुन जिमें रेएण असी बनाना सी ओप्लांट्स तो प्राप्त शेलूलूस नों असी प्रोसेस करके बणानाई सी ब इसनों बढ़ाओन लई ओल एन पेट्रोलियम ओल आते पेट्रोलियम उन्ना तो प्राप्त कार्बन युक्त केमिकल्स उन्ना तो इसनों बढ़ाए जान्दा है ता नाइलोन प्यूरली सिंथेटिक फाइबर है जिसनों असी लैब दे विच ही बनावाँगे किसे तरह दे उदर्ती पदार्दी उस दे विच वर्तो नहीं होंदी ओल एन पेट्रोलियम उस तो प्राप्त जड़े कार्बन बेस्ट और्गैनिक केमिकल्स हान उस तो नाइलोन नो बनाया जानता है उन विद्यार्थियों गल कर दे हाँ इस रेशे दे गुणा अते और गुण बरे विद्यार्थियों नाइलोन दे कुछ एडवांटेज़ेस जी मैं की तुसी स्क्रींज देख रहे होंगे सब तो पहला इस दा गुण बहुत मजबूत है नाइलोन दा रेशा विद्यार्थियों पहाड़ां दे उपर चड़न वाले परवत्रोही अते पैराशूट इना दे वेच नाइलोन दी वर्तों की ती जान्दी है देखो पहाड़ां दे उपर जेकर किसे ने चड़ना है तो सनु रस्यादी जरूट पहऊगी उब थे असी cotton या रेशम दे बने हुए रस्यादी यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि वो मजबूत नहीं होंदे उब थे यूज़ किते जान्दी हान नाइलोन रेशे तो बने हुए रस्यादी क्योंकि नाइलोन बहुत मजबूत रिशा है पाडान्दे उपर जदो कोई बंदा चाड़ रहा है ताप पाडान्दे नाल फ्रिक्शन नाल नाइलोन तो बढ़ा हुया रसा जल्दी खराब नहीं होंता दूसरा पैराशूट विद्यार्थियो पैराशूट सनो पता है मनोख अपने पिट दे उपर पैराशूट नो बांदे हैं तो बड़ी हाइट तो जब कर दे हैं और जदो पैराशूट नाल से जब कर दे हैं तब पैराशूट उपर हवा दा बहुत ज़्यादा दबाव पेंदा है और जेकर पेराशूट किसे कमजोर रेशे तो बने होवेगा तो फट जेगा इस करके पेराशूट बने अल्ली नाइलोन दे रेशे यूज़ किते जान देहन क्योंकि यह बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग है हवा दे दबाव नाल वो पेराशूट फट दा नहीं दूसरा गुण एलास्टिक पाव नाइलोन दा रेशा किचीन योग होंदा है उसनोंसी खिच सकते हैं फ्लेक्सिबिल्टी होदे विच होंदी है इलास्टिसिटी होंदी है तीसरा गुण ड्राइज क्विकली जेकर नाइलोन दे रेशे तो बने होई कपड़े सी पाए है वो पाणी नल पेज भी जानगे तब बहुत जल्दी हो हो सोक जान दे हैं ड्राइज हो जान दे है इसी नाइलोन दे गुण उनगाल कल दे हैं इसनियां कमियां बारे सब तो पहली कमी जेकर नाइलोन दे रेशे दे नजदीक जेकर सी कोई भी हीट दा सोर्स या जल्दी होई माचिस दे तीली लेकर जामांगे तो इसनों बहुत जल्दी आग लग जान दी है तो इसनियां कमी है दूसरा डजनाट अब्जाव वाटर पाव एपाणी नों सोखदा नहीं और ज पर नाइलोन तो बढ़े होई कपड़े उस पसीने नों सोखण गे नहीं अब्जार्ब नहीं कर सकते तीसरा इस दी कमी है स्टैटिक एक ही है विद्यार थी उस स्टैटिक तो पाव है और इसनों एक सेंपल एक्जामपल नाल तो नों समझाओना है कई बार असी कोई टीश प्लास्टिक दी चेहर तो खड़े होने हां जय कर आसी इस दे हत लगा के खड़े होने है तथ आसँ विद्याल तो एक हलक आ चाटका लग दै है दूसरा सग्ळियां दे विच जदो छाक ही कोई धर वीद्यार्थियो नाइलोन दे कपड़े जिन्हों प्लास्टिक दे नाल रब कीते जान दे हान, ता इन्हों दे विच्छ स्टैटिक चार जा जान दा है जिस कारण उसा जोनवा हो चटका लगता है या छिंग्यारे निकल दे ते इस दे एक कमी है ता एसी नाइलोन के में बनदा है कि इस दे गोण हां ते की इस निया कमी हां हम विद्यार्थियों गल कर दे हां next synthetic fiber जिसनों सी कहने हां polyester विद्यार्थियों polyester नो basically petroleum तों प्राप्त कीता जानता है दुनिया दा सब तों ज़्यादा popular सब तों ज़्यादा यूज होनवाला synthetic fiber polyester ही है उन्हें बनदा के में है विद्यार्थियों एस्टर नाम दा एक chemical group है compound है एस्टर दे विच्चों फलावर्गी गंद होंदी है और polyester शब्द दे विच्ची ही ester जुड़ा हुए है दो शब्दां दा मेल है पहला है poly दूसरा ester poly तो पाव है कई सारे ता जदो ester groups दिया है कई सारिया units नो repeat कीता जानदा है उस नाम बनदा है polyester ता एसी polyester नो बनदा तरीका और विद्यार्थियों जदोसी बजार जानने है ता पॉलियस्टर तो बने हुए कपड़े कई नामातों बजार दे विच्च सेल होंदे हैं जिन्ना दे विच्चों सब तो पहला नाम है poly caught एं भी दो शब्दा तो मिलके बने हैं पहला है poly दूसरा caught poly तो पाव है polyester ते caught तो पाव है cotton इस ता मतलब की हुए poly caught दो तरांदे fibers तो मिलके बनदा है पहला है polyester ते दूसरा cotton मतलब जदोसी polyester अते cotton दोनानों आपस्ची मिला आदांगे ता उसनों सी कमाँगे poly caught छीडा synthetic fiber है दूसरा main नाम है poly wool ए भी दो शब्दां तो मिलके बने हैं पहला poly दूसरा wool poly तो पाव polyester वूल तो पाव wool उन जदों polyester अते wool उन दोनानों मिला देने हैं तां poly wool बनदा है जो एक synthetic fiber है पाव polyester एक अजेहा बनाटी रेशा है जिस देवी चसी cotton जो कुदर्ती रेशा है उसनों भी मिला सकते हैं ते wool जिला कुदर्ती रेशा है उसनों भी mix कर सकते हैं इस तरह हूर synthetic fiber बनाए जानते हैं और विद्यार्थियों गल करते हैं polyester दे गुणा पते कमियां बारे सब तो पहली advantage durable polyester बहुत durable fiber है इस दी shelf life ज्यादा है मजबुती ज्यादा है दूसरा less wrinkles पाव polyester तो बने होए कपड़े आंदेवेच वाट बहुत काट पहन देहां दीसरा dries quickly पाव polyester तो बने होए रेशे polyester तो बने होए कपड़े बहुत जल्दी सोक जान देहां दूसरी गल कर देहां इस रेशे दे कमियां बारे सब तो पहली कमिया polyester तो बने होए जेकरसिक कपड़े पाए हां तो उना दे उपर hold oil stain पाव जिन दे आई चिकन आई उस दे दाग बहुत जल्दी पैंदे हां oil देदा बहुत जल्दी पैंदे हां दूसरी गल absorbs less moisture पाव नमी नो बहुत काट इहें सोक दा है अब्सॉर्ब करदा है तीसरा static जे मैं कि तो पहलना दस या जिकर polyester दे कपड़े पाके भी है सी किसे plastic दी चेर देते बैठे हां उस नाल रगण नाल इन्ना दे रेशयां दे विच भी static चार्ज आजन्दा है ता एसी इस रेशय दियां कुझ कमियां होन विद्यार्थियों आसी तेन रेशयां बढ़े बढ़े हां होन गल कर दे हां चोथे रेशय दी जिसनों आसी कहने हां acrylic इसनों सी artificial wool यह बनाओटी उन भी कहने हां दियार्थियों सान्नों पता है उन सान्नों जन्तों तो मिल दी है पेड तो वो एक कुदर्थी हे रेशया है बट acrylic बिलकुल उन वर्गा ही लगदा है पर यह एक synthetic fiber है बनाओटी रेशया है उन क्योंकि एक कुदर्थी रेशया है तो वो मेंगी होवेगी acrylic क्योंकि यह बनाओटी रेशया है तो यह सस्ता होंदा है और लगदा है उन वर्गा ही है इस दे गोण इस दी लुक बिल्कुल उन वर्ग ही हुंदी है और इस नो बनाया कि में जानता है वे द्यार्थियो सिंथेटिक फाइबर है ता ये क्लियर है कि इस नो उसी प्रयोगशाला देवेची ही बनावांगे एक्रेलिक बनावन देली इक्के में बन दा है दे आत्यों वो रेशे जिनना देविच गट्व कट्व कट्ट पचासी परसंट ऐक्रिलो नाइट्राइल होगा उसनो लेके प्रयोगशाला देविच एक प्रॉसे अक्सस रही एक्रिलिक नामदे रेशे नू बढ़ाया जान्दा है जो बिलकुल उन वर्गा लगदा है पर उन तो काफी सस्ता होंदा है होन विद्यार्थियों गल कर दे हाँ एक्रिलिक फाइबर दे एडवांटेज़ आते डिस एडवांटेज़ परे सब तो पहला गुण एक्रिलिक फाइबर लो कास्ट है आव इना दी कीमत बहुत कट है यह आर्थियों होन एक्रिलिक बनावटी उन है नैचुरल वूल असी पेड़तों उदे वाड़ांटों प्राप्त करांगे वो एक बहुत लंबा प्रोसेस है कई सारी है पेडांसा नू पालणी पैण गया फिर उन आदे वाड़ जद तक लंबे नहीं हों दे उद तक असी कट नहीं सहकते जो दुन ने वाल लंबे हों दे या उनन वाड़ा नहीं कट दे हां फिर उस तो बाद एक प्रोसेस बहुत लंबा हुंदा है जिस तो बादना वाला नो साफ कीता जाना है फिर डाई कीता जाना है एक लंबा प्रोसेस है जिस करके कुदर्थी उन दारेट काफी मिंगा हो जाना है बट एक्रिलिक जो एक बनावटी उन है वो बहुत सस्ती हुंदी है दूसरा इनसेट रजिस्टेंस पाव अक्रिलिक जो आर्टिफिशल गूल है इसनों कीडे जल्दी नहीं लगदे नेचुरल गूल जड़ी है उसनों कीडे लगदे है नों खराब भी हुंदी है जल्दी बट अक्रिलिक नो जल्दी इनसेक्ट करे नहीं करते ता ए दे गोणहन उन गल कर दे हां कमियां बारे सब तो पहली कमी स्टाटिक ओही गल इन एक्रिलिक तो बने होई रेश्यां दे विच भी स्टाटिक चार जा जानदा है जे करो नो प्लास्टिक दे नाल रगड़ा जावे या किसे होर मिटेरियल नाल दूसरा कमी है पिलिंग दे ओधिव पिलिंग की है तुस्य कई बार देख्या होवेगा थोड़े कुछ कपड़े हों हो देहां जिन्णा दे उपर छोटे क्चोटे गोल-गोल बाल्ज बंड़ जाद है जिनों सी आम पाशा देवेच कहने हां बोराओना तब बोर उसनों सी कहने हां पिलिंग तब एक्रिलिक जो की आर्टिफिशल गूल है उस देपर बोर बहुत जल्दी होदा है जादी होदी है जिसनों सी लिंट भी कहने है तीसरी कमी है हीट सेंसिटिव विद्यार्थियों जिदो एक्रिलिक तो बने होई रेशे उनना दे नजदीक आसी कोई भी हीट गर्मी दा सूर्स लेके जावांगे ता ये बहुत जल्दी अग फड़ लेंदे है ता एसी विद्यार्थियों बनावती रेशे कि में ये बनाई जानदे हैं हान की हुन दे हैं असी समझा कि सिंथाटिक फाइबर्जद प्रयोोग साल्ळा देवेच्छ मनुख द्वारा बनाई जान दे हैं कुझ सेंथाटिक फाइबर आसे हान जड़े कंप्लीटी लेब देवेच बनाई जान दे हान कुछ ऐसे हान जिन्ना देवेच चसी कुदर्ती रेशया नोगी मिक्स कर सकते हां जिमें पॉली वूल, पॉली कूट कुछ बनावटी रेशय ऐसे हान जिड़े कुछ कुदर्ती रेशया वर्गे लगते हां जिमें रेशया वर्गे या वूल वर्गे इनना सारे बनावटी रेश्यान देविच जो एक सब तो वड़ा बेनिफिट है गोण जिड़ा इनना है एकताई सस्ते होंदे है नो डाउट क्योंकि प्रियोक्षालाच बनावने हां ये काफी सस्ते होंदे है दूसरा डूरेबल आव इनना दी शेल्फ लाइफ ज्यादे हो कि ये रेश्यान दे आव आउटन們 कुछ गोण और जैकर गाल करिए इननना बनावटी रेश्यान दे कमिया बारे मारे ऑस्तोफ पहली कमिः ज्यु इनिा द रेश्या दी है वहां जैकर ऐ रेश्ये किसेभी değiş hautक्राश दें नेड़े इननना नू लेके जा मांगे ता ए आग बहुत जलती इननों अगलाब जान दिया दूसरी कमी ए रेशे पाणी नूँ ज्यादा अब्जॉर्ब नहीं करदे गर्मिया देवेच सनु पसीनना उन्दा उन्ना देवेच सी सिंथाटिक फाइबर नूँ यूज नहीं कर साकदे क्योंकि ये पसीनदेनू अब्जॉर्ब नहीं करंगे तीसरी कमी एनना रेशे यां देब बनाये होय जेकर से कपड़े पामाँगे ता ओ कपड़े जेकर आश्य कि प्लास्टिक या किसे हो उर्स हो उर्सनाल रगड़े जानंगे ता अन्ना देवेच स्टैटिक चार्ज आ जान था है ये अन रेशे इनना रेशियां दिया कुछ कमी है पर चीकर ओवराल गल करिए ता बनावटी रेशिय साड़ी जेब दे उपर साड़ी पॉकेट दे उपर बहुत सस्ते पेंदे हैं लगपग एहे कुदर्ती रेशियां वरके ही लगदे हैं ते इनना दे गुण भी हैं क्योंकि हैं मजबूत भी बनोने हां रसे भी बनोने हां क्योंकि यह मजबूत रेशा है इस तरह असी जाने हां सिंथेटिक फाइबर्स दे बारे मैं आज करदा हां आप सब नूँ इस टॉपिक समझ आ गया होवेगा तानवाद थेंक्यू बेरी मच स्टे हों स्टे सेफ कुर्णान पहे सुछ़ता टानश मैं भी बनोने हां सिंथे भी बनोने हां बसे तरह बनच भीड़नों सिंथे मічेर आप साज एगते हैं क्यों साज देगर शवबूत शमची हां ूrah एम जार्स जistes तरह रसा लिएववटर्स दोर нрав 것처럼 जा लिक वस्वटर्स